दोस्तों हम अभी भी हमारे PS4 से बहुत सारा प्ले टाइम ले पा रहे हैं गेम्स खेल कर क्योंकि न्यू गेम्स आती जा रहे हैं PS4 पर अभी भी और काफी लोग तो ऐसे हैं जो कि PS3 और उससे भी पुराने कंसोल यूस्ट कर रहे हैं अब वक्त है फ्यूचर के बारे में बात करने का PS5 कब आएगा PS5 की रिलीज डेट और भी स्पेसिफिकेशन क्या होंगे सबसे पहले बात करते हैं PS5 की रिलीज डेट की तो PS4 के करन्ट टाइम लाइन के अकॉर्डिंग से देखें तो सबसे पहले PS4 नवंबर 2013 में लाँच हुआ था उसके बाद उसका अपग्रेटेड वर्जन PS4 Pro 2016 में आया Sony के competition की बात करें तो Microsoft का Xbox One X नवंबर 2017 में आया और Nintendo Switch March 2017 में जिसने एक बड़ा record बनाया 18 मिलियन यूनिट सेल करके जापान और US में इस हिसाब से rumors यह आ रही है कि 2020 के end में आ सकता है नया PlayStation 5 Hardware specification की बात करें तो ऐसी rumors आ रही है कि PlayStation 5 अभी कुछ developers को दे दिया गया है Testing के लिए PlayStation 5 को काफी strong hardware के साथ लाया जाएगा कुछ reports यह कहती है कि Sony काम कर रहा है AMD Ryzen CPU के साथ जो कि एक powerful hardware होगा PS5 के लिए जो कि PlayStation 4 से बिल्गुल अलग होगा और Xbox One X को काफी बड़ा competition देगा और PlayStation 5 में PSVR का support भी होगा अब बात करते हैं PS4 PlayStation 5 के pricing की कि क्या उसकी price ज्यादा होगी या current PlayStation 4 के हिसाब से ही होगी तो US में सबसे पहले PlayStation 4 launch हुआ था लगबग 399 डॉलर जो कि इंडियन नोट रुपीज में convert करें तो 27,500 रुपे होते हैं 2016 में आया PlayStation 4 Slim PS4 की PS4 से काफी सस्ता लॉँच हुआ था जिसका price था 20,500 अगर हम उसको US डॉलर को convert करते हैं इंडियन नोट रुपीज में उसी के साथ आया PS4 Pro जिसका price था 27,500 तो इस हिसाफ से हम guess कर सकते हैं के PlayStation 5 भी around 30,000 के अंदर ही आएगा लेकिन इंडिया आते यह pricing कितनी बढ़ती है वो हमको देखना होगा तो दोस्तो यह थी है Quick Update PlayStation 5 की rumors को लेकर I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई है तो hit that like button, share करिए वीडियो को, channel को subscribe कर दीजे for upcoming exciting videos, thanks for watching this video